कबीरधाम जिले में कोरोना वायरस के रोकथाम, बचाव और नियंत्रण के लिए जारी आदेशों का उल्लंघन करने वाले व्यक्ति पर कार्रवाई कबीरधाम जिले के कलेक्टर अवनीश कुमार शरण के निर्देश पर नगर पालिका और राजस्व की संयुक्त टीम ने जिले के नगरीय निकाय क्षेत्रों में कार्रवाई शुरू कर दी है। जिले के नगर पालिका कवर्धा, पिपरिया, पांडातराई और सहसपुर लोहारा, बोड़ला नगरीय निकाय क्षेत्र अंतर्गत मास्क और फेस कवर का उपयोग नहीं करने और आदेश का उल्लंघन करने वाले व्यक्तियों पर संयुक्त दल द्वारा अर्थदंड कर राशि वसूली की गई। साथ ही नगर पंचायत द्वारा प्रतिबंधित सामग्री, गुटखा, तंबाकू, गुड़ाखू जैसे नशीला पदार्थ जांच के लिए उपयुक्त दल का गठन किया गया है। वहीं पिपरिया नगर पंचायत द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करने वाले दुकानदारों, चाय गुटखा दुकान खुले पाए जाने पर 700 की जुर्माना लगाते हुए राशि वसूली की गई। बिना मास्क लगाकर सब्जी बाजार में प्रवेश करने वालों पर 1050 की राशि जुर्माने की कार्रवाई की गई है। नगर पंचायत लोहारा द्वारा नगर पंचायत क्षेत्र अंतर्गत प्रतिबंधित दुकानें जैसे कपड़ा, जूता, बर्तन खुले पाने पर 2000 रुपए अर्थदंड जुर्माना वसूली की गई। साथ ही बिना मास्क के सार्वजनिक स्थलों में घूमते पाए गए 11 व्यक्तियों से पाँच सौ रुपए अर्थदंड राशि वसूल की गई। बोड़ला में व्यक्तियों द्वारा बिना मास्क के वाहन चलाने वालों के ऊपर बोड़ला तहसीलदार मनीष वर्मा और नगर पंचायत सीएमओ वीजे करुणाकर और पुलिस विभाग द्वारा संयुक्त रूप से कार्रवाई कर 20 लोगों का चालान काटा गया। वहीं लोगों को आगामी समय में मास्क का उपयोग अनिवार्य रूप से करने के लिए सख्त हिदायत दी गई।